YogeshRane, इनका सवाल है चुंबक चिकित्सा, चुंबक विज्ञान, Magnetic Therapy, इसमें कितना तथ्य है या मिथ्या विज्ञान है? चुंबक चिकित्सा एक थेरेपी मानी जाती है और उसकी शुरुआत शायद मेस्मर के जमाने से है। उन दिनों में चुंबक का बहुत बड़े पैमाने पर उपयोग होता था, मैग्नेटिज्म का। डॉक्टर मेस्मर, जिसने मेस्मेरिज्म नाम दिया और सम्मोहन की तरफ पूरे दुनिया का ध्यान खींचा, अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी की बात है। अठारहवीं शताब्दी के आखिरी छोर में ये बहुत बड़ा डॉक्टर माना जाता था। ये डॉक्टर था भी, वो पेरिस जैसे शहर में, जो पूरे दुनिया का एक कल्चरल सेंटर था, दुनिया के हर अमीर आदमी का घर पेरिस में रहता था उन दिनों, वहां पर इसने एक बहुत बड़ा राजमहल खरीदा था। उसमें उसका सलून था जहां पर वो थेरेपी करता था। एक बहुत बड़ा टैंक तैयार किया था, उसमें उसमें आयन के पार्टिकल्स रखे थे, लोहकण, उसमें वो रॉड्स रखता था, उसको संगली बांध कर रखता था। और जो लोग वहां ट्रीटमेंट के लिए आते थे वो चेन्स पकड़कर खड़े रहते थे। ये आने के बाद में इसके हाथ में एक एबोनाइट का छोटी सी छड़ी रहती थी। वो छड़ी का स्पर्श करते ही उनके शरीर में एक बिजली की चमक उठती और उनको अलग-अलग ढंग के अनुभव आते। कोई जोर-जोर से चिल्लाने लगता, कोई एकदम से आनंद विभोर हो जाता, एकदम हंसने लगता, कोई रोने लगता। और ऐसे दो चार ट्रीटमेंट होने के बाद में वो लोग ठीक होते थे। उसकी थियरी थी कि ये पूरे सृष्टि में एक यूनिवर्सल मैग्नेटिज्म है, पृथ्वी में चुंबक है, हम सब जानते हैं, नॉर्थ और साउथ पोल होते हैं, हम सब जानते हैं। तो ये यूनिवर्सल जो मैग्नेटिज्म है वो अपने एबोनाइट के छड़ी पर लेता है और लोगों के शरीर में जो एनिमल मैग्नेटिज्म होता है उसका प्रमाण जब कम ज़्यादा होता है तो उसको संतुलित करने का काम ये करता है। यूनिवर्सल से मैग्नेटिज्म लेकर इनके शरीर में वो डालता है और इस कारण उनकी बीमारियां ठीक होती है, इस ढंग की उसकी थियरी थी। तब से लेकर चुंबक चिकित्सा का प्रचलन बहुत बढ़ा। आगे चलकर ये मेस्मेरिज्म की थियरी अनसाइंटिफिक है ऐसा प्रूव हुआ।
इंग्लैंड की रानी के सलाह पर फ्रांस के राजा ने एक रॉयल कमीशन अपॉइंट किया था मेस्मर के सब कार्यकलाप जांचने के लिए। उसमें बेंजामिन फ्रैंकलिन जैसा साइंटिस्ट था जो अमेरिकन राजदूत था, गिलोटिन जैसा साइंटिस्ट था। इन लोगों ने लंबी जांच की और जांच का निर्णय ये निकला कि ये जो कुछ चल रहा है सब कुछ, ये थियरी जो है उसमें कोई तथ्य नहीं है, कोई यूनिवर्सल मैग्नेटिज्म नहीं होता है, कोई एनिमल मैग्नेटिज्म नहीं होता है, और इस ढंग से इसमें बदलाव लाना संभव नहीं है कि यूनिवर्सल मैग्नेटिज्म डाल दे किसी व्यक्ति में और उसकी बीमारियां ठीक हो जाए। उल्टा उन्होंने कहा कि ये लोग बहुत अपेक्षा लेकर आते हैं कि मैं हम मेस्मर के पास आने के बाद में हमारी बीमारियां ठीक हो जाएगी। ये अपेक्षाओं के कारण उनकी बीमारियां ठीक होती है, यानी सजेशन के कारण उनकी बीमारियां ठीक होती है, आज की भाषा में हम कह सकते हैं। इस ढंग का निर्णय उन्होंने दिया था। तो ये चुंबक चिकित्सा को तो यानी अठारहवीं शताब्दी के आखिरी छोर में ही नकार दिया गया था, साइंटिफिकली नकार दिया गया था, उसको कोई साइंटिफिक आधार नहीं है। लेकिन आज भी कई लोग बड़े पैमाने पर इसका उपयोग करते हैं। अब कल्पना कीजिए कि आपके घुटने दुखते हैं, दर्द देते हैं। ये घुटनों का दर्द आपको निकालना है, इसलिए आपको चुंबक पर पैर रखकर आधे घंटे रोज बैठना है, बाकी सब काम धाम छोड़ना है, किसी से बात भी नहीं करनी है, केवल वो चुंबक पर पैर रखकर बैठना है। अब आधा घंटा वो व्यक्ति चुंबक पर पैर रखकर बैठेगा तो मन ही मन क्या उसके दिमाग में चलते रहेगा, मैं क्यों बैठा हूं, मेरे जोड़ों का दर्द निकल जाना है इसलिए मैं बैठा हूं। ये कब कब उसके मन में विचार आता है, यानी वो चुंबक पर बैठने के पहले से उसमें दिमाग में विचार चलते रहता है कि मुझे आधा घंटा बैठना है, मुझे आधा घंटा चुंबक पर बैठना है, मुझे आधा घंटा चुंबक पर बैठना है, शांति से बैठना है, किसी से बात भी नहीं करनी है। जब वो बैठता है उसके मन में वही विचार चलता है, उठता है तब भी उसके मन में वही विचार होता है। तो नेचुरली सजेशन के कारण जो फायदे मिलने संभव होते हैं वो इस क्रिया के कारण भी संभव होते हैं। ये फायदे चुंबक के नहीं होते। वो जो रोज आधा घंटा या फिर आधा आधा घंटा दो बार दिन में चुंबक पर अपने पैर रखकर बैठता है एक जगह पर शांति से, ये क्रिया करने के साथ में उसके मन में जो विचार आते हैं उसके आधार पर वो जो सजेशन वो अपने आप को लेता है उसके कारण वो फायदे मिलते हैं। तो उस सजेशन से जो जो फायदे मिलने संभव होते हैं वो चुंबक चिकित्सा के कारण फायदे मिलते हैं। और ये सजेशन के कारण फायदे मिलने वाला प्रमाण जो है बहुत ज़्यादा है हमारी बीमारियों में। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार 55% जो हमारी बीमारियां होती हैं, 55% वो साइकोलॉजी से संबंधित बीमारियां होती है, या तो साइकोलॉजिकल बीमारी होती है या फिर साइकोसोमैटिक, जिसको मनोकायिक बीमारियां हम कहते हैं, जिसका ओरिजिन साइकोलॉजिकल होता है लेकिन शरीर पर वो बीमारियां दिखती है, ऐसी ढंग की बीमारियां होती है, वहां भी साइकोलॉजिकल सजेशन का बहुत अच्छा परिणाम मिलता है। और मैं आगे जोड़ दूंगा कि जो शारीरिक बीमारियां है 45%, उसमें भी सजेशन का परिणाम होता है। स्पीड अप होने के लिए बीमारियां ठीक होने की प्रक्रिया को, उसमें भी बहुत बड़ा योगदान सजेशन का होता है। तो नेचुरली बहुत बड़े पैमाने पर सजेशन के फायदे मिल सकते हैं बीमारियों के क्षेत्र में। इसलिए चुंबक चिकित्सा है या फिर बाकी कई ऐसी जो चीज़ें हैं जो इस ढंग की थेरेपीज़ में बताई जाती है, जो बेसिकली अनसाइंटिफिक है, जिसको कोई साइंटिफिक आधार नहीं है, इसके बावजूद उसके जो फ़ायदे मिलते हैं वो सजेशन के कारण मिलते हैं, क्योंकि हमारा मन बहुत हाईली सजेस्टेबल होता है और ये सजेशन के परिणाम हमारी बीमारियों के पर होते हैं और बीमारियों में वो फ़ायदे मिलते हैं। इसलिए चुंबक चिकित्सा साइंटिफिक नहीं है, उसको कोई साइंटिफिक आधार नहीं है। चुंबक के कारण हमारे शरीर में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, लेकिन इसके बावजूद वो जो दावे किए जाते हैं उन दावे में से कई दावे सच निकलते हैं। सजेशन की मर्यादा में जो हमको फायदे मिल सकते हैं या फिर सजेशन के कारण जो फायदे हमारे बीमारियों के बारे में मिल सकते हैं, वे फायदे चुंबक चिकित्सा में मिलते हुए हम देखते हैं। और इसलिए फायदे तो मिलते हैं, लेकिन चुंबक चिकित्सा अवैज्ञानिक है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।